हेलो बच्चों, very good morning, very good afternoon, very good evening. Myself Kuldeep Singh and I am chemistry teacher at the Indian Ocean School and welcome to my class acid base and salt. बेटा हम लोग बात कर रहे थे acid base and salt chapter के बारे में। हम लोगों ने दो लेक्चर पिछले लेक्चर में बहुत सारी बातों को सुना था, समझा था, ठीक है। बहुत अच्छे से इलेबोरेट करके acid के बारे में, acid के केमिकल प्रॉपर्टीज़ के बारे में हम लोगों ने जाना था। कुछ बचे हुए थे एसिड्स के कंटेंट, कुछ रिएक्शन बचे हुए थे और उसके उससे रिलेटेड कुछ और टर्म बचे हुए थे, उसके बारे में हम लोगों को इस लेक्चर में डिस्कस करना था। तो आज स्पेशली आप लोगों के लिए ये लेक्चर लेकर के आया हूँ और बहुत ही इम्पोर्टेंट लेक्चर है ये acid से रिलेटेड। और इस लेक्चर में मैं पूरी तरह से कोशिश करूँगा कि acid से रिलेटेड जितने भी टर्म हैं वो आपको क्लियर कर सकें और acid से acid का जो मेन मोटो है उसको हम लोग क्लियर करने के बाद समाप्त कर सकें। उसके पहले मैं आप लोगों से एक हम्बल रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि बेटा वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लग रही है, आपके नोट्स बनाने पड़ रहे हैं, उसके बाद फिर जुगाड़ लगा करके वीडियो किस तरह से पोजीशन वगैरह सेट करने पड़ रहे हैं, बहुत मेहनत लग रहा है और आप लोगों का रिस्पॉन्स उतना बढ़िया नहीं आ रहा है। जो भी क्वेश्चन मैं आप लोगों को दे रहा हूँ कमेंट सेक्शन में लिखने के लिए, बस केवल दो या तीन लोगों का जो है क्वेश्चन का आंसर आया है, बाकी लोगों का नहीं आया। तो बहुत ही हम्बल रिक्वेस्ट है कि आप अगर वीडियो देख रहे हो तो वीडियो को देखने के बाद, समझने के बाद गलत ही सही आप लोग कमेंट सेक्शन में आ, अपना आंसर रखो ताकि मैं समझ पाऊँ कि मेरी बातें कहाँ तक पहुँच पा रही हैं और कितने लोगों को पता चल पा रही है। जो बढ़िया बढ़िया जो अच्छे अच्छे स्टूडेंट हैं वो लोग भी आ, ऐसा लग रहा है वीडियो को पूरा देख ही नहीं रहे हैं और अपने जो है आंसर वगैरह को कमेंट सेक्शन में नहीं लिख रहे हैं। तो ये बहुत गलत चीज़ है, बहुत मेहनत लग रही है वीडियो बनाने में, ठीक है। तो मैं उम्मीद करूँगा, आशा करूँगा कि अगले जो ये मेरा ये वाला वीडियो है उसमें इस तरह की चीज़ें नहीं होंगी, ठीक है। तो चलो बेटा हम लोग स्टार्ट करते हैं acid base एंड सॉल्ट। हम लोगों ने चार रिएक्शन के बारे में बहुत अच्छे से स्टडी कर लिया था acid के। उस रिएक्शन के बारे में मैं बिल्कुल रत्ती भर भी नहीं डिस्कस करूँगा। अगर आपको जानना है तो आप यूट्यूब पे जाइए, आयरस Infinity चैनल पे जा करके वहाँ पे वीडियो को खोजिए, प्लेलिस्ट में class 10th की वीडियो होगी acid and base part first और पार्ट सेकंड से, तो वहाँ पे आप लोग देखिए। वहाँ पे आप लोगों को देखने के बाद ये पूरी तरह से क्लियर हो जाएगा और जब तक वो वीडियो नहीं देखेंगे तब तक ये वीडियो आपको समझ में भी नहीं आने वाला है। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं बेटा। सबसे पहली चीज़ हम आप लोगों को बता दें कि चार रिएक्शन हम लोगों ने पढ़ लिया था। पांचवा रिएक्शन हम लोग पढ़ने वाले थे reaction of acid with base. ये रिएक्शन हम लोग पढ़ने वाले थे। मैंने बहुत स्टडी करी तो मुझे लगा कि acid और base का रिएक्शन इस समय बताना सही नहीं रहेगा, आप लर्न नहीं बढ़िया से समझ नहीं पाओगे। तो मैंने ये पूरी तरह से डिस्कस किया और उसके बाद मैंने ये डिसीजन लिया कि ये वाला जो रिएक्शन है हम base को सॉर्ट आउट करने के बाद ही ये रिएक्शन पढ़ेंगे, तब जा करके आपको पूरी तरह से अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो अभी फ़िलहाल के लिए acid के जो जितने भी रिएक्शन थे वो चार ही थे और वो ख़त्म हो चुके हैं और आज हम एक नए टॉपिक्स के बारे में डिस्कस करेंगे, क्लासिफिकेशन ऑफ एसिड्स। Acid को क्लासीफाई किस तरह से किया जाता है और acid के टाइप्स कैसे होते हैं उनके बारे में हम लोग आज लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि क्लासिफिकेशन ऑफ acid में acid को दो कैटेगरी में रखा गया है, on the basis of liberating H plus ion. H plus ion को किस तरह से लिबरेट कर रहा है acid, कितनी तेजी के साथ फर्निश कर रहा है, उसके base पे हम लोगों ने acid को दो भागों में डिवाइड किया है। पहला है आपका स्ट्रॉन्ग acid और दूसरा है आपका वीक acid. Acid कितने टाइप्स के होंगे? दो टाइप्स के। On the basis of liberating H plus ion, H plus ion water में जाने के बाद किस तरह से रिलीज कर रहा है, बहुत तेज या बहुत स्लो, उसके बेसिस पे हमने हम लोग देखेंगे कि acid जो होंगे वो कितने टाइप के होंगे, दो टाइप के। जो पहला acid होगा वो होगा आपका स्ट्रॉन्ग acid और दूसरा होगा वीक acid. तो जाहिर सी बात है, बहुत ही सिंपल सी बात है, स्ट्रॉन्ग acid वो होगा जिस acid को अगर जो हम वाटर में डाल रहे हैं और बहुत तेजी से H plus ion को लिबरेट कर रहा है, खतरनाक तरीके से, मतलब बहुत तेजी तेजी से H plus ion क्या हो रहे हैं, लिबरेट हो रहे हैं, तो उस acid को हम बोलेंगे कि ये आपका स्ट्रॉन्ग acid है, ठीक है। तो स्ट्रॉन्ग acid वो acid होते हैं जो H plus ion water में जाने के बाद बहुत तेजी से लिबरेट करते हैं, बहुत तेजी से फर्निश करते हैं, बहुत तेजी से रिलीज करते हैं। तो ऐसे कौन-कौन से acid होंगे? सबसे पहला आपका acid होगा HCl, जिसको हम बोलते हैं हाइड्रोक्लोरिक acid. दूसरा acid H2SO4, जिसको हम बोलते हैं सल्फ्यूरिक acid, एंड तीसरा है HNO3, जिसको हम बोलते हैं नाइट्रिक acid, ठीक है। HCl, H2SO4, HNO3, ये आपके तीनों जो हैं स्ट्रॉन्ग acid हैं। और एक चीज और आपको मैं यहाँ पे बता दूं, अ, सबसे खतरनाक जो acid होता है वो होता है एक्वारेजिया, जिसको हम बोलते हैं अम्लराज। वो एक्चुअल में HCl और HNO3 के मिक्सचर से मिलके बना होता है, HCl और HNO3। इसमें थ्री इज टू वन के रेशियो में जो है, थ्री इज टू वन के रेशियो में, अ, मिला करके बनाया जाता है और इसका यूज बेसिकली acid अटैक वगैरह पे लोग करते हैं। बहुत ही खतरनाक acid होता है, जिसको हम बोलते हैं अम्लराज एक्वारेजिया, एक्वारेजिया, ठीक है। तो आपसे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि एक्वारेजिया में, अ, किसका किसका मिक्सचर होता है, तो किसका किसका मिक्सचर होता है, कौन कौन से acid का, HNO3 और HCl। उसके बाद फिर, किस रेशियो में? थ्री इज टू वन अगर जो थ्री मॉलिक्यूल एच है तो वन मॉलिक्यूल कितना होगा, क्या होगा? एच एन ओ थ्री होगा। तो ये आपको पूरी तरह से बातें नोट करनी पड़ेगी और लर्न करनी पड़ेगी, ठीक है? तो स्ट्रॉन्ग Acid के बारे में मुझे जहाँ तक लग रहा है आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। दूसरा है आपका वीक Acid. वीक Acid ऐसे Acid होते हैं बेटा जो कि H plus ion water में जाने के बाद बहुत तेज़ी से लिबरेट नहीं करते हैं, बहुत कम ही लिबरेट करते हैं और इनसे कोई खतरा नहीं रहता है, ठीक है। फॉर एग्जांपल आपके जैसे एसिटिक Acid हो गया, सिरके, सिरके तो सभी लोग पिए होंगे। अगर जो इतना ही ख़राब होता तो अगर आप जैसे ही आप अपने मुंह में डालते तो पूरी तरह से मुंह जल जाता है ना। अगर आपका सिरका C H three C O O H vinegar जिसको बोलते हैं, vinegar C H three C O H अगर जो खतरनाक होता है तो मुंह जला देता, ठीक है। जलता है क्या? नहीं जलता है। तो वो भी एक तरह से Acid है कि नहीं है? है Acid. तो इसके वजह से वो कौन सा Acid होगा? Weak acid. रीजन उसके पीछे क्या है? रीजन इसलिए उसके पीछे ये है कि जब वाटर में जाता है तो H plus ion को वो बहुत तेजी से लिबरेट नहीं करता है। सोरिन टेस्ट तो है, H plus ion तो लिबरेट करेगा लेकिन बहुत तेजी से लिबरेट नहीं करेगा। उसी तरह से आपका लैक्टिक Acid, लैक्टिक Acid आपका दही में होता है, तो दही खाते हो तो मुंह जलता है क्या? नहीं जलता है। तो कौन सा Acid होगा? वीक Acid होगा। दूसरा आपका होता है सिट्रिक Acid, जैसे आपका जो है नींबू में, लेमन में जो पाया जाता है, खट्टा तो लगता है लेमन लेकिन आपका मुंह नहीं जला देगा, ठीक है। तो वो भी एक तरह से कौन सा Acid होगा? वीक Acid होगा। उसके बाद फिर ऑक्सैलिक Acid जो आपके आ, साग वगैरह में, हरी सब्जियों में जो पाया जाता है उसको हम ऑक्सैलिक Acid बोलते हैं, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है क्लासिफिकेशन ऑफ Acid में। On the basis of liberating H plus ion acid two types, first strong acid and second weak acid. Strong acid are those acid which produce H plus ion very fastly in uh, water, और weak acid are those acid which uh, those acid which produce H plus ion very slowly in water, ठीक है। तो मुझे जहां तक लग रहा है क्लासिफिकेशन में ये वाला टर्म्स आपको समझ में आ गया होगा। अच्छा, एक दूसरे base पे भी हम लोग दूसरे on the basis of amount of water, amount of water के, वाटर के प्रेजेंस के base पे भी हम Acid को जो है दो भागों में डिवाइड कर सकते हैं। एक होता है आपका कॉन्सेंट्रेटेड Acid और दूसरा होता है डाइल्यूट Acid. एक होता है कॉन्सेंट्रेटेड Acid और दूसरा होता है डाइल्यूट Acid. कॉन्सेंट्रेटेड Acid का मतलब होता है बेटा, अगर Acid, देखो यहाँ पे ध्यान से देखो, मोर अमाउंट ऑफ Acid और लेस अमाउंट ऑफ वाटर। अगर वाटर का अमाउंट क्या है, कम है, और Acid का अमाउंट क्या है, ज्यादा है, तो वो कॉन्सेंट्रेटेड Acid होगा और बहुत खतरनाक होगा, क्योंकि उसमें Acid का अमाउंट क्या है, बहुत अधिक है और वाटर क्या है, कम है, इसके लिए बहुत खतरनाक होगा। और आपका डाइल्यूट, डाइल्यूट मतलब कि more amount of water, water को, वाटर का जो है बहुत ज़्यादा होगा, बहुत ज़्यादा होगा और उसमें Acid क्या होगा, कम होगा। मतलब कहने का मतलब ये है कि कोई भी acid आपका कॉन्सेंट्रेट हो सकता है और डाइल्यूट हो सकता है। अगर जो एक acid है उसमें वाटर का अमाउंट ज़्यादा हो गया तो वो आपका डाइल्यूट हो जाएगा, अगर जो वाटर का अमाउंट क्या हो गया, कम हो गया तो वही आपका कॉन्सेंट्रेट हो जाएगा। दूसरी चीज़ ये आप लेबोरेटरी वगैरह में जाओगे तो वहाँ पे इस तरह से लिखा होगा C O N C H two S O four, इसका मतलब होता है कॉन्सेंट्रेटेड acid, मतलब कि खतरनाक वाला acid है, इसमें वो acid का अमाउंट क्या है, ज़्यादा है, ठीक है। अगर वहीं पे कहीं लिखा रहता है D I L H H C L, तो ये डी आई एल दिल नहीं है, दिल नहीं, इसको बोलते हैं डाइल्यूट, ठीक है। कुछ भी उल्टा पलटा आप लोग सोच लेते हो, ठीक है। डी डी आई एल मतलब होता है ये आपका डाइल्यूट, एच सी एल, ठीक है, हाइड्रोक्लोरिक acid. इसका मतलब ये है कि ये acid जो है उतना खतरनाक नहीं होगा जितना कॉन्सेंट्रेटेड होगा, क्योंकि इसमें वाटर का अमाउंट क्या है, ज़्यादा है, ठीक है। और एक और बेसिस होता है बेटा समझने के लिए, अब मैं आपको बता दूं, on the basis of constituents कि इनको इन, ये इनऑर्गेनिक कंस्टिट्यूएंट से मिलके बना हुआ है या फिर ऑर्गेनिक कंस्टिट्यूएंट से मिलके बना हुआ है, उसके base पे भी हम acid को डिराइव करते हैं। और वो होता है पहला मिनरल acid, मिनरल acid, और दूसरा होता है आपका ऑर्गेनिक acid, ठीक है। जैसा कि नाम से ही आपको लग रहा है ऑर्गेनिक acid मतलब कि ऐसा acid होगा जो प्लांट वगैरह में पाया जाता है, प्लांट से मिलेगा, ठीक है। ऑर्गेनिक कंस्टिट्यूएंट मतलब कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से मिलके बना होगा, ठीक है। और मिनरल acid मतलब ये आपका इनऑर्गेनिक कंस्टिट्यूएंट से मिलके बना होगा। इनऑर्गेनिक मतलब आपका NO3 हो सकता है, नाइट्रोजन हो सकता है, उसके बाद फिर क्लोराइड हो सकता है, Cl हो सकता है, फिर SO SO4 हो सकता है। तो ये सारे acid जो होंगे वो मिनरल acid होते हैं। मिनरल acid में कौन फिर आ जाएगा आपका H C L, C L है कि नहीं है, तो ये आपका कौन सा acid होगा, mineral acid. H two S O four, H two S O four में एस ओ फोर है कि नहीं है, तो इसका मतलब ये क्या होगा आपका mineral, mineral acid. H N O three में एन ओ थ्री है कि नहीं है, ये भी है आपका, तो ये आपका कौन सा acid होगा, मिनरल acid. इसका मतलब जितने स्ट्रॉन्ग acid होते हैं वो क्या होते हैं, मिनरल acid होते हैं, ठीक है। और जितने आपके लो acid मतलब लो कह सकते हो या फिर वीक acid कह सकते हो, वो acid क्या होते हैं, ऑर्गेनिक acid होते हैं। ऑर्गेनिक acid देखो यहाँ पे C C H three C O H, इसमें सी एच ओ है कि नहीं है, ये आपका क्या है, वीक acid है। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है आपका, हालांकि मैंने यहाँ पे मेंशन नहीं किया था, ये आप इसको जो है आप लर्न कर सकते हो कि on the basis of constituents कि किस कंस्टिट्यूएंट से मिलके बन, बना हुआ है, ऑर्गेनिक या इनऑर्गेनिक, उसके base पे acid को हम कितने भागों में डिवाइड कर सकते हैं, दो भागों में। तो क्लासिफिकेशन ऑफ acid हमने पूरी तरह से क्लियर कर लिया, पूरी तरह पढ़ लिया, ठीक है। आज हम acid को पूरा खत्म ही करके मानेंगे, acid को हमें पूरा खत्म ही कर लेना है, समाप्त कर देना है acid का नाम यहाँ से, क्योंकि अगर जो लेक्चर जल्दी जल्दी नहीं किया जाएगा तो आपका जो है सिलेबस कंप्लीट होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। बट मैं ये आपसे बोल रहा हूँ, दावा कर रहा हूँ कि कोई भी चीज़ मैं छूटने नहीं दूंगा, एक भी चीज़। और अगर आप पूरा वीडियो देखोगे तो पूरा कंसेप्ट भी क्लियर होगा और कहीं से किसी भी तरह का आपका गलती नहीं निकलेगी, चाहे आप कोई भी वीडियो देख लो, किसी भी यूट्यूब पे देख लो, इस वीडियो में जो भी मिलेगा, जो भी कंटेंट मिलेगा, आपको पूरी तरह से सही सही और अक्यूरेट मिलेगा, मैं ये दावे के साथ कह रहा हूँ। तो इसीलिए मैं हमेशा आपसे कहता हूँ कि आपको दूसरी जगह वीडियो देखने की कोई ज़रूरत नहीं है। आगे देखते हैं बेटा, नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है क्लासिफिकेशन ऑफ acid के बाद जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है हमारा acid in water solution. Water के सॉल्यूशन में acid किस तरह से बिहेव करता है, कैसा होता है वहां पे। एक चीज आपको एक बहुत मतलब कि कॉमन चीज बता दूं, आपको बहुत प्रैक्टिकल चीज बता दूं, ये चीज आप ध्यान में रखना कि acid अपना एसिडिटी तब तक नहीं अपने पास रखता है, तब तक नहीं उसके पास होता है जब तक कि वो वाटर में डिसॉल्व ना हो जाए। कहने का मतलब ये कि acid अपनी प्रॉपर्टीज तब तक नहीं शो करता, तब तक वो acid नहीं रहेगा जब तक कि वो वाटर में डिसॉल्व ना हो जाए, ठीक है। Acid अपना खतरनाक वाला रिएक्शन, खतरनाक acid तभी बनता है जब वाटर में जाकर के डिसॉल्व होता है। अगर जो वाटर में acid पूरा का सूखा हुआ है तो वो acid किसी काम का नहीं ना, तो वो जलाएगा ना तो कुछ नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि भाई acid का मतलब ही है कि जब वाटर में जाएगा तो H plus ion liberate करेगा और वही H plus ion खतरनाक अगर तेजी से निकलेगा तो ये acid खतरनाक acid होगा। समझ में आ रहा है? मुझे जहां तक लग रहा है आप समझ रहे हो। तो मतलब कहने का मतलब है कि acid अपनी प्रॉपर्टीज तब तक नहीं शो करता है जब तक कि वो वाटर में चला ना जाए, ठीक है। मतलब वाटर के बिना acid बेकार है, ठीक है, और acid के बिना वाटर बेकार है, ठीक है। <laughs> सॉरी, acid के बिना वाटर तो सही ही है, वाटर के बिना acid जो है वो क्या होगा, बेकार होगा, ठीक है। ये चीज आप जो है समझने की कोशिश करो, ठीक है। तो ये बहुत कॉमन चीज है कि acid अपनी प्रॉपर्टीज तब तक नहीं शो करता जब तक कि वाटर में वो डिसॉल्व ना हो जाए, क्योंकि वाटर में जाने के बाद ही वो H plus ion को लिबरेट करता है। क्लियर? हाँ, मुझे लग रहा है कि क्लियर हो गया, ठीक है। अब आगे चलते हैं हम लोग। क्या है एक्चुअल में acid in water solution, किस तरह से होता है क्या? तो आपको पता है कि acid जैसे ही वाटर में जाता है तो वो क्या करता है, H plus ion को प्रोड्यूस करता है, ठीक है। Acid produce H plus ion in presence of water. H plus ion तभी वो प्रेजेंस प्रोड्यूस करेगा जब तक कि वो वाटर में होगा, ठीक है। अगली चीज एक्चुअल में होता क्या है वहां पे, ये चीज हमको एक रिएक्शन के माध्यम से देखनी होगी, रिएक्शन के मीडियम से देखनी होगी। देखो बेटा, यहाँ पे मैंने जो जो चीज मैं बोल रहा था, H plus ion can not exist alone, अकेले H plus ion कभी भी लिबरेट नहीं करता है। They exist as H three O plus ion. अरे बाप रे बाप, अब ये क्या है सर, ये एच थ्री ओ प्लस कहाँ से आ गया, क्या है ये? सिंपल सा है बेटा, सिंपल सा ये कह रहा है कि जो ये H plus ion acid से निकलता है ना, वो अकेले नहीं रहता है, वो वाटर के साथ जाकर के मिल जाता है और एच थ्री वो प्लस बना लेता है। कैसे बोलोगे सर, कैसे? अब वही चीज तो हमको समझना है, वही चीज तो हमको देखना है। देखो यहाँ पे जैसे मान लो कोई acid है, मान लिया हमने HCl है, ठीक है। अब ये HCl जब वाटर में जाएगा तो H plus ion liberate करेगा, लेकिन वो H plus ion तुरंत ही कहाँ पे चला जाएगा? वाटर के पास। तो ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? H3O plus plus Cl minus में। इस चीज को समझने की कोशिश करो, मैं बता रहा हूँ। जैसे सपोज that ये हमारा HCl है और आपको पता है कि ये वाला पार्ट पॉजिटिव होता है और ये वाला पार्ट नेगेटिव होता है। जैसे ही वाटर में गया, जैसे ही वाटर में गया, किसमें कन्वर्ट हो गया? पूरी तरह से टूट गया, H plus और प्लस Cl minus में। लेकिन जब वाटर में जाएगा तो वाटर में किस तरह का मॉलिक्यूल है? H2O है भाई। तो ये जो H plus है ना, जो ये H plus ion है, वो जा करके यहीं चिपक जाएगा, इसी H2O से जाकर क्या हो जाएगा? चिपक जाएगा, स्टिक कर जाएगा। और स्टिक कर जाएगा तो फिर क्या बना देगा? H3O plus, H3O plus. It's called hydronium ion, it's called hydronium ion, it's called hydronium ion, ठीक है। H3O plus ion को हम हाइड्रोनियम आयन कहते हैं, ठीक है। H3O plus को हम क्या कहते हैं? हाइड्रोनियम आयन। तो हम ये कह सकते हैं कि जो हमारा acid है वाटर में जाने के बाद H plus ion तो लिबरेट करता है, लेकिन H plus ion single अकेले नहीं रहता, वो H plus ion बाद में क्या करता है? H2O के साथ चिपक जाता है, और H2O के साथ चिपकने के बाद किसमें कन्वर्ट हो जाता है? H3O plus में। यही चीज यहाँ पे बताई जा रही है, H plus ion H2O H3O plus ion, इसको हम क्या बोलते हैं? हाइड्रोनियम आयन। इसको हम क्या बोलते हैं? हाइड्रोनियम आयन। मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि मैं आपसे बोलूंगा कमेंट बॉक्स में कि हाइड्रोनियम आयन का फॉर्मूला क्या होता है, मुझे लिख के बताओ, ठीक है। HCl plus H2O और यहाँ पे H3O plus Cl minus, ठीक है। अब आप बोलोगे सर ये कैसे हुआ कैसे, तो ये बेटा मैकेनिज्म है, ये आपको लर्न करना पड़ेगा। मैं इस चैप्टर में अभी नहीं बता सकता, जब चैप्टर आएगा वैलेंसी की चैप्टर का चैप्टर आएगा, जब बात करेंगे हम लोग पीरियोडिक टेबल की, तो वहाँ पे मैं ये सारी चीज़ों के बारे में बताऊंगा, या फिर नॉन मेटल्स और मेटल्स में ये सारी चीज़ें रखी हुई हैं तो वहाँ पे मैं बताऊंगा कि कैसे हम फॉर्म करते हैं, कैसे H three O plus, H three O plus जो है बनता है, ठीक है। तो अभी आपको इससे रिलेटेड किसी भी क्वेश्चन, कोई भी क्वेश्चन कमेंट बॉक्स में करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब बात हम करेंगे अगले टॉपिक के बारे में, स्ट्रेंथ ऑफ acid. अगले टॉपिक के बारे में हम लोग बात करेंगे स्ट्रेंथ ऑफ acid. Acid का स्ट्रेंथ क्या है, ठीक है, acid कैसे मेजर किया जाता है उसके बारे में हम लोग बात करेंगे, और कितना खतरनाक होता है उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। तो I hope कि जो अभी जितने टॉपिक्स बताए गए हैं शुरू से लेकर के लास्ट तक वो आपको क्लियर हो गया होगा। वाटर में acid क्या, क्या होता है, किस तरह से दिखता है। देखो भाई, वाटर में acid जाएगा तो H plus ion liberate करेगा, और H plus ion अकेले नहीं लिबरेट होगा, वो H plus ion जाके वाटर से चिपक जाएगा और H3O plus में कन्वर्ट हो जाएगा, और उस H3O plus को हम बोलेंगे hydronium ion. Classification of acid में मैंने बताया कि दो तरह के, दो, दो तरह, तीन तरह के क्लासिफिकेशन किए गए हैं। पहला है on the basis of liberating H plus ion in water solution. अगर आपका वाटर में H plus ion बहुत तेजी से जा रहा है, कर रहा है, लिबरेट कर रहा है कोई acid, तो उस acid को हम बोलेंगे स्ट्रॉन्ग acid. अगर बहुत धीरे से स्लोली लिबरेट कर रहा है तो उस acid को हम बोलेंगे वीक acid. स्ट्रॉन्ग acid के एग्जांपल में आता है H two S O four, H C L, H N O three, ये सारे स्ट्रॉन्ग acid के एक्वेरेजिया, ये सारे स्ट्रॉन्ग acid के एग्जाम्पल हैं। उसके बाद फिर मैंने बताया वीक acid के एग्जाम्पल C H three C O H जिसको एसिटिक acid बोलते हैं, oxalic acid, lactic acid and citric acid. और अगला जो हम लोग देख रहे थे कॉन्सेंट्रेटेड acid और डाइल्यूट acid के बारे में, तो कॉन्सेंट्रेटेड acid का मतलब ये कि ऐसा acid जिसमें acid का अमाउंट क्या है, ज़्यादा है और वाटर का अमाउंट क्या है, कम है, तो उसको हम क्या बोलेंगे, कॉन्सेंट्रेटेड acid. और ऐसा acid जिसमें वाटर का अमाउंट ज़्यादा है और acid का अमाउंट कम है उसको हम बोलेंगे डाइल्यूट acid. दिल acid नहीं, डाइल्यूट acid, ठीक है। तो ये चीजें आपको पूरी तरह से मुझे जहां तक लग रहा है क्लेरिफाई हो गई होंगी। अब हम आगे बात करेंगे स्ट्रेंथ ऑफ acid की। स्ट्रेंथ ऑफ acid मतलब कि acid खतरनाक है या नहीं खतरनाक है, बहुत बहुत ही अधिक जो H plus ion liberate करता है या नहीं करता है, उसको हमें एस्टिमेट करने के लिए हमें किस तरह के प्रोसेस से गुजरना पड़ेगा, कैसे हमें देखना पड़ेगा, उस चीज़ के बारे में आज हम लोग बात करेंगे। देखिए इस वाले टॉपिक्स में strength of acid can be estimated using pH scale. pH scale ये क्या होता है? पीएच स्केल, पीएच स्केल बेटा एक स्केल है जो डिटरमाइन करता है कि कोई acid स्ट्रॉन्ग acid है या फिर वीक acid है, मतलब कि acid के स्ट्रेंथ के बारे में बताता है। अब ये होता क्या है एक्चुअल में, पीएच का मतलब क्या होता है उसको समझ लेते हैं। पीएच का मतलब होता है बेटा, पी जो होता है वो पोटेंस, इसका मतलब नाम होता है पोटेंस, जो कि एक फ्रेंच वर्ड है और ये आपका सॉरी लैटिन वर्ड है, इसका मतलब होता है पावर। और जो हाई यहाँ पे एच दिख रहा है ना, ये एच, ये आपका स्मॉल लेटर में और ये आपका कैपिटल लेटर में, ये एच का मतलब होता है हाइड्रोजन, पावर ऑफ हाइड्रोजन। मतलब ये डिटरमाइन करता है कि पावर ऑफ हाइड्रोजन किसका कम है किसका ज़्यादा है। अगर जो ज़्यादा है तो आपका वो acid क्या होगा, स्ट्रांग होगा, और कम है तो क्या होगा, वीक होगा। देखो पीएच स्केल, अगर आपका पीएच स्केल कम होगा, अगर आपका pH scale suppose at one है, टू आ रहा है, थ्री आ रहा है, फोर आ रहा है, तो हम बोलेंगे कि ये acid क्या है, स्ट्रॉन्ग acid. जितना कम पीएच स्केल उतना ही स्ट्रॉन्ग acid, और जितना ही ज़्यादा पीएच उस उतना ही क्या होगा, वीक acid. अब तो आपके दिमाग में घंटी बजेगी, सर ऐसे कैसे, ये कैसे हो सकता है? अगर ये पावर ऑफ हाइड्रोजन को डिनोट कर रहा है तो इसका मतलब तो ये होगा कि अगर पीएच ज़्यादा है, अगर जो पीएच की वैल्यू ज़्यादा है तो acid उतना ही खतरनाक होना चाहिए। लेकिन बेटा ऐसा नहीं होता है, क्योंकि ये जो पीएच है ना वो लॉग, ये जो पीएच है वो लॉग में डिटरमाइन करता है, H plus log में डिटरमाइन करता है, और लॉग की वैल्यू होती है हमेशा नेगेटिव वे में। तो जितना कम आपकी वैल्यू आएगी पीएच स्केल पे उतना ही ज्यादा H plus ion का कॉन्सेंट्रेशन होगा, ठीक है, उतना ही ये हमेशा लॉग में डिटर-, लॉग में डिटरमाइन, और लॉग की वैल्यू क्या होती है, हमेशा नेगेटिव होती है, ठीक है। तो जितना कम उतना ही ज्यादा आपका क्या होगा, क्या होगा, उतना ही ज्यादा आपका acid खतरनाक होगा। तो लॉग के वजह से जो है इसकी वैल्यू डिटरमाइन होती है लॉग के, लॉग के साथ, तो इसके वजह से जो है पीएच स्केल पे हम बोलते हैं कि वन पीएच स्केल का acid क्या होगा, खतरनाक होगा, टू पीएच का, पीएच का, अ, acid क्या होगा, वो, वो वीक होगा, कंपेयर, कंपेयर, कंपेरिजन टू वन वाले, ठीक है, क्लियर हुआ। और सेवन के अगर जो नीचे है तो आपका क्या होगा, पीएच स्केल सेवन के नीचे हो तो आपका वो acid, और सेवन के ऊपर तो क्या हो जाएगा, base. तो मुझे जहाँ तक लगता है ये भी आपको क्लियर हो गया होगा पूरी तरह से। तो आज के इस वाले वीडियो पार्ट में बस इतना ही। अब नेक्स्ट वीडियो पार्ट आप लोग वेट करिए, नेक्स्ट वीडियो पार्ट में हम लोग पूरा पढ़ेंगे base के बारे में, क्योंकि अब acid से रिलेटेड जितने भी टर्म्स थे, जितनी भी चीज़ें थी, मैं आपको समझा दिया हूँ। अब वीडियो को देखिए एक बार, अगर जो नहीं लर्न हो रहा है तो बार बार देखिए, हजार बार देखिए, तब जा कर के आपके पूरे कंसेप्ट क्लियर होंगे और आप पूरी तरह से acid को समझ पाओगे, ठीक है। तब तक के लिए भाई नमस्कार, सत श्री अकाल, बाय बाय, टाटा।